हेलो दोस्तों, नमस्कार। Investmentclasses में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। सो तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक के बारे में, उनसे जुड़ी हुई कुछ हम इंपॉर्टेंट न्यूज़ को डिटेल में कवर करेंगे। सो स्टॉक में से कोई भी स्टॉक आप लोगों के पास है किसी भी लेवल पे, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो सबसे पहले हम बात करेंगे Bajaj Finserv लिमिटेड के बारे में। सो Bajaj Finserv लिमिटेड की अगर हम बात करें, फैंटास्टिक कंपनी, शानदार कंपनी, धमाकेदार कंपनी है। सो फ्राइडे के दिन की परफॉर्मेंस की बात करें तो हमें एक फ्लैट परफॉर्मेंस देखने को मिला, लेकिन उसके नेक्स्ट दिन यानी कि शनिवार के दिन इस कंपनी से रिलेटेड हमें एक बहुत ही शानदार न्यूज़ आते हुए देखने को मिला, जिनके चलते अब कल के दिन यानी कि मंडे के दिन आप इन स्टॉक को ज़रूर अपने फोकस बना के रख सकते हो। शायद से इन स्टॉक में इस न्यूज़ के चलते आपको एक अच्छी खासी तेज़ी ज़रूर देखने को मिल सकता है। सो वो न्यूज़ क्या है, तो चलते हैं हम देखते हैं उस न्यूज़ के ऊपर। सो न्यूज़ की अगर हम बात करें तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट के साथ Bajaj Finserv के हमें एक एम ओ you sign होते देखने को मिला, जिनके चलते आने वाले टाइम में आप बोल सकते हो फाइव थाउजेंड करोड़ के हमें इन्वेस्टमेंट किया जाएगा और उसके चलते लगभग आप बोल सकते हो फोर्टी थाउजेंड, चालीस हज़ार हमें न्यू जॉब क्रिएट भी होते हुए आपको देखने को मिल जाएगा। और इसी को न्यूज़ को इसकी इसी न्यूज़ को हम थोड़ा सा और कंटिन्यू कर ले, जो कि आप देख पाएंगे साफ साफ लिखा हुआ है, जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट है उनके साथ हमें एक एम ओ you sign होते देखने को मिला था, देखने को मिला bajaj finance, Bajaj Finserv company के साथ। सो इसके चलते आप बोल सकते हो, बोल सकते हो कि फाइव थाउजेंड करोड़ की इन्वेस्टमेंट किया जाएगा पुणे में, और इनके चलते एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि लगभग फोर्टी थाउजेंड, दोस्तों फोर्टी थाउजेंड के हमें न्यू जॉब क्रिएट होते हुए आपको देखने को मिल जाए, जो कि ये कंपनी के लिए भी, साथ साथ महाराष्ट्र स्टेट के लिए भी, साथ साथ पुणे के लिए भी, साथ साथ हमारे इंडिया के लिए भी ये एक पॉजिटिव पॉइंट है। सो इस न्यूज़ के चलते नो डाउट, ये जो न्यूज़ की अगर हम बात करें जो फाइव थाउजेंड करोड़ की इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है, तो नो डाउट इस न्यूज़ तो दोस्तों ऑब्वियसली Bajaj Finserv के लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ है। तो इसके चलते आप कल के दिन इन स्टॉक को ज़रूर फोकस में रख सकते हो। सो वैसे भी अगर हम Bajaj Finserv लिमिटेड की बात करें, ऑलरेडी अगर आप देखोगे तो आपको एक मंथ में आपको एक अच्छे खासी तेजी देखने को मिलेगा। उसके पीछे का रीज़न है कि Bajaj Finserv, so sorry Bajaj finance, so Bajaj finance के फिफ्टी परसेंट ज़्यादा स्टेक हमें Bajaj Finserv के पास ही देखने को मिल जाता है। तो अगर आप बजाज फाइनेंस भागेगा तो उसकी जो ओनर कंपनी यानी कि Bajaj Finserv, वो भी आपको भागते हुए देखने को मिल जाएगा, जिनके चलते बजाज फाइनेंस इससे ज़्यादा स्टॉक आपको रैली देखने को मिल जाएगा एक मंथ में, लेकिन इन स्टॉक में भी आपको एक अच्छे खासे पॉजिटिविटी ज़रूर देखने को मिल जाएगा। सो हाल ही में हमें इस कंपनी में एक कॉर्पोरेट एक्शन देखने को मिला। कंपनी ने वन इस टू फाइव के स्प्लिट भी डिक्लेयर किया और वन इस टू वन का हमें बोनस भी देते देखने को मिला। इसमें जिनके पास एक शेयर थे Bajaj Finserv के, उनके पास अब टोटल दस शेयर हमें होते देखने को मिला Bajaj Finserv लिमिटेड के। तो इसके चलते अभी तक अगर आप गूगल पे देखोगे तो अभी भी आपको इनके जो चार्ट पैटर्न है वो आपको एडजस्ट होते देखने को नहीं मिलेगा। नो डाउट कुछ ही दिनों में आपको ये सारी चीज़ें एडजस्ट होते देखने को मिल जाएगा। जो लोग देखेंगे पाँच साल के डेटा, एक साल के डेटा, तो उनको, उनको ऐसा लगेगा कि स्टॉक में बहुत ही हैवीली गिरावट हुआ, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसमें बहुत बड़े कॉर्पोरेशन हुआ है जिनके चलते आपको ये चार्ट पैटर्न अभी तक एडजस्टमेंट नहीं हुआ। नो डाउट कुछ ही दिनों के अंदर आपको ये सारी चीज़ें नॉर्मल होते देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपके पास है bajaj Finserv लिमिटेड तो ज़रूर फोकस बना कर रखना। बजाज फाइनेंस है तब भी बिंदास कंटिन्यू करके चलना और इन स्टॉक को कल के दिन अपने फोकस के ऊपर ज़रूर बना कर रखना। ये जो न्यूज़ हमें देखने को मिला शनिवार के दिन, तो क्या न्यूज़, ऑब्वियसली न्यूज़ तो पॉजिटिव ही न्यूज़ है। फाइव थाउजेंड करोड़ की इन्वेस्टमेंट किए जा रहे हैं महाराष्ट्र गवर्नमेंट के साथ, गवर्नमेंट के साथ हमें एमओयू साइन होते देखने को मिला। इनके चलते आने वाले टाइम में bajaj Finserv को बहुत अच्छे खासे फायदा ज़रूर होते हुए देखने को मिल जाएगा। तो क्या शॉर्ट टाइम के हिसाब से, यानी कि कल के दिन इस न्यूज़ के चलते स्टॉक में कोई आपको रिफ्लेक्ट देखने को मिलेगा, तो इसके चलते आप इन स्टॉक को कल के दिन ज़रूर फोकस बना के रखना। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा so L T I Mindtree. So L T I Mindtree क्यों? क्योंकि इसकी अगर हम बात करें, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताऊंगा, और वो दोस्तों इस स्टॉक को अगर आप देखोगे तो ये जो लेवल आपको देखने को मिल रही है ये सिर्फ फ्राइडे के दिन की ये लेवल नहीं है, बहुत कुछ दिनों तक अगर इस स्टॉक की प्राइस को अगर आप ऑब्जर्व करोगे, जैसे कि पिछले फाइव डेज की बात करें तो सेम आपको एक फ्लैट ही मोमेंटम दिखाते देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ सिक्स मंथ की बात करें, बीच में स्टॉक बहुत गिरा था, लगभग चार हज़ार एक सौ पचास के आसपास आए थे, उससे भी नीचे। मैंने बहुत बार कहा था, मैं रिकमेंडेशन कभी नहीं देता हूँ, लेकिन इतना मैंने कहा था कि लार्सन एंड टूब्रो ग्रुप से जुड़ा यह कंपनी और स्टॉक बहुत ही फोर्टी परसेंट के डिस्काउंट में मिल रहा है, तो मुझे नहीं लगता। और इनके तो मर्जर भी हो चुका है और मर्जर होने के बाद डेढ़ लाख करोड़ के मतलब एक लार्ज या ब्लू चिप आईटी कंपनी बन चुका है, मतलब टॉप फाइव में आने वाली ये कंपनी। तो ऐसे कंपनी को मतलब फ्रेश बाइंग करने के लिए और अगर आपने टॉप पे खरीदा तो एवरेज करने के लिए ये गिरावट काफ़ी है। सो सिक्स मंथ से भी देखोगे तो आपको एक फ्लैट ही परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। साथ ही साथ अगर पिछले एक साल की परफॉर्मेंस की बात करें तो भी आपको एक फ्लैट ही परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। सो मैं बताना क्या चाह रहा हूँ, मैं बताना दोस्तों ये चाह रहा हूँ कि ये स्टॉक पूरी तरह से उड़ान भरने के लिए वो रेडी है। आप देख पाएंगे एक बार दो बार, आप सिर्फ नॉर्मल नॉर्मल भी देखोगे तब भी आपको पाँच छः बार देखने को मिल जाएगा। और ये स्टॉक अभी भी एकदम सेम नाइस लेवल को ब्रेक किया, नाइस लेवल को क्लोजिंग किया, एकदम उसी बॉटम पे उसी रेंज में स्टॉक हमें ट्रेड करते हुए देखने को मिला। It's mean अगर बाजार में थोड़ा बहुत पॉजिटिविटी रहा, और हो सकता है कल के दिन हमारे इंडियन बाजार में थोड़ा बहुत आपको पॉजिटिविटी देखने को मिल सकता है, खास करके आईटी स्टॉक में भी आपको थोड़ा बहुत पॉजिटिविटी देखने को मिल सकता है। और इसके पीछे का रीज़न है फ्राइडे के दिन के जो यूएस के बाजार थे उनमें जो हमें तेज़ी देखने को मिला लगभग दो सौ दो परसेंट दोस्तों इंडेक्स डाउ जोन्स हमें भागते हुए देखने को मिला। साथ ही साथ अगर हम नैस्डैक की बात करें वो भी एक सौ एक परसेंट, और नैस्डैक तो बहुत दिनों से स्टॉक में हमें कंसिस्टेंसी तेजी दिखा रहे हैं। तो नैस्डैक आपको पता है इनमें हमें बहुत सारे आईटी कंपनी मतलब मैक्सिमम आपको टेक्नोलॉजी कंपनी देखने को मिल जाएगा। तो अगर नैस्डैक भागा है तो इनके अंदर जो भी टेक्नोलॉजी कंपनी आ जाता है, आईटी कंपनी आ जाता है, उन्होंने अच्छा किया तभी ये नैस्डैक भागा। तो ऑब्वियसली हो सकता है कल के दिन हमारे जो आईटी कंपनी खास करके वो भी एक अच्छे खासे रैली दिखा सकते हैं, जिनमें lti Mindtree भी आपके फोकस में रहना चाहिए। और इस स्टॉक को मैं इसलिए कवर करूँ, फंडामेंटल तो बहुत ही शानदार है, सोलह सोलह हज़ार करोड़ के रिजर्व पड़े हुए, प्योर डेब्ट फ्री कंपनी, कैश चार पाँच हज़ार करोड़ के आपको कैश देखने को मिलेगा। तो मतलब और लार्सन टूब्रो ग्रुप से जुड़ा हुआ कंपनी है, मतलब बहुत शानदार, बहुत बड़ी कंपनी है। सो अगर हम टेक्निकल की बात करें तो आप देख पाएंगे, मैंने आपको अभी जो दिखाया फाइव टाइम ये हो चुका है, फाइव टाइम इस स्टॉक को वो ब्रेक मतलब रेसिस्टेंट फेस कर रहा है। तो अगर इस लेवल को जो फाइव थाउजेंड के रेसिस्टेंट लेवल है इसको अगर ब्रेक कर दे, उसके अगर क्लोजिंग दे, तो सडनली आप चाहो तो उसमें टॉप पे अगर खरीदे एवरेज या फ्रेश बाइंग करके भी चल सकते हो। आपको बहुत ही शॉर्ट पीरियड में साढ़े पाँच हज़ार से लेकर छः हज़ार के टारगेट आपको आराम से देखने को मिल जाएगा, क्योंकि जितना करेक्शन हुआ था हो चुका है, आप जितना कंसोलिडेट फेस था वो दिखा चुका है। आप शायद से ये स्टॉक एक उड़ान भर सकता है, जो कि शॉर्ट टाइम के लिए साढ़े पाँच से लेकर छः हज़ार के टारगेट आपको आराम से देखने को मिल सकता है। तो ये कल के दिन ये स्टॉक अगर बाजार में तेजी रहा तो जो कब से ये कोशिश कर रहा है क्या इसको ब्रेक कर पाएगा फाइव थाउजेंड को, ये देखने कल के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाला है। आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों, नहीं तो तरसों, एक महीने छः महीने बाद इसको तो ब्रेक करेगा और स्टॉक आपको ऊपर ही जाते देखने को मिलेगा। अगर आपके पास है तो बिंदास होकर स्टॉक को कंटिन्यू करना। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा सो Kpit Tech. So Kpit Tech क्यों? क्योंकि इसको भी फोकस में रखना, जिनके पास है उनके लिए भी, जिनके पास नहीं है उनके लिए भी, जिनके पास है उनको तो रिटर्न बनता जाएगा, जिनके पास नहीं है उनको भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। क्योंकि जब से ये लिस्टिंग हुआ, मतलब पाँच साल भी नहीं हुए, नौ सौ, नौ सौ परसेंट। तो ऐसा ही होता है, मैं बार बार बोलता हूँ ना, इसने भी दो साल रिटर्न नहीं दिया, मैंने आपको कैलकुलेट करके दिखाया था। तो सेम है, जब स्टॉक भागता है तो कुछ ही दिन भागता है और आपको ये सात सौ, आठ सौ, नौ सौ परसेंट बना के दे देता है। तो सेम पैटर्न, ऐसा कोई स्टॉक अगर आपके पास है जो स्टॉक भाग नहीं रहे, नंबर अच्छा आने के बाद भी प्लीज़ होल्ड करके बैठे रहो, आपको रिटर्न मिल जाएगा। क्योंकि जिस टाइम स्टॉक भागेगा कोई सोच भी नहीं पाएगा, किसी को नहीं पता कब भागेगा। लेकिन अच्छे स्टॉक आपके पास है ना, कंसिस्टेंसी अच्छे नंबर दिखा रहे हैं ना, होल्ड करके बैठ जाओ, चाहो तो और भी एडिशन करके छोड़ दो। जिस टाइम स्टॉक भागेगा आप सोच भी नहीं पाओगे, स्टॉक भागता जाएगा और भागता ही जाएगा। इसको भी फोकस में रखना कि कल के दिन ये तेजी कंटिन्यू रखता है या थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग होता है। सो वीडियो इतने कोई डाउट।